Press the bell icon of the Epaathshaala channel and never miss another update. So guys, now we are back with the third part of this chapter. Class 11 का दोस्तों हम चैप्टर 11 कर रहे हैं और ये वीडियो का तीसरा पार्ट है। अकॉर्डिंग टू New Syllabus हमने इस चैप्टर पे वीडियो बनाई है और इस चैप्टर के दो पार्ट पहले ही अपलोड हो चुके हैं। दोस्तों अगर आपने वीडियो के ये दो पार्ट नहीं देखे हैं तो then पहले आप उन्हें वॉच करिए, जब जाके आपको वीडियो का ये तीसरा पार्ट समझ में आएगा। तो अगर मैं थोड़ा सा आपको बैक साइड ले जाके बताने की कोशिश करूँ कि हमने पहले क्या पढ़ा था, हमने पढ़ने की ये कोशिश करी थी कि किस तरीके से जिस समय पे जापान के अंदर तोकुगावा परिवार जो था, जो शुगन डायनेस्टी से बिलोंग करता था, उसने जापान के ऊपर काफ़ी समय तक राज किया था, जिसका आप लास्ट टाइम पीरियड देख सकते हैं 1868। इस टाइम पीरियड तक इन लोगों ने राज किया था और इसकी फाउंडिंग इस्टेब्लिशमेंट करने वाले ये व्यक्ति थे। इन्होंने इसकी इस्टेब्लिशमेंट करी थी और उस टाइम पीरियड पे तोकुगावा परिवार काफ़ी हद तक जापान के ऊपर राज कर रहा था, यानी कि कह सकते हैं कि एक राजा का शासन था। लेकिन कुछ समय के बाद क्या होता है, जापान के अंदर एक आंदोलन की शुरुआत होती है और एक युद्ध होता है। युद्ध होता है, बोर्शिन वॉर बोलते हैं इसे। मेजियो ने बोर्शिन वॉर करा था 1868 के टाइम पीरियड पर। इस टाइम पीरियड पे करने के बाद ये देखा गया कि नए राजा का गठन हुआ, यानी कि नए साम्राज्य का गठन हुआ और यहाँ पे फाइनली कौन आया, मेजी डायनेस्टी जो है उन्होंने यहाँ पे स्टैब्लिशमेंट कर लिया और यहाँ पे नए राजा बने जापान के, वो मेजी कहलाते हैं। तो यानी कि 1868 के अंदर आंदोलन की शुरुआत हुई और इस तरीके से शुग्न लोगों को हरा दिया गया और ये लगभग 1868 से लेके बारह, 1912 तक रहे। यानी कि अभी आने वाले जितनी भी स्टोरी रहेगी वो हम ये समझने की कोशिश करेंगे किस तरीके से मेजी लोगों ने मेजी लोगों ने किस तरीके से तोकुगावा परिवार का जितना भी सिस्टम था उसको दोबारा से रेस्टोरेशन करा, यानी कि रीऑर्गेनाइज करा और अपने हिसाब से जापान के सिस्टम को चलाने की कोशिश करी। जापान में क्या-क्या बदलाव होंगे, जापान में क्या-क्या चीज़ें नई आएंगी, जापान में किस हिसाब से सिस्टम को मॉडर्नाइज करा जाएगा, वो अब हम देखने की कोशिश करेंगे मेजी डायनेस्टी के थ्रू। ओके, तो ये 1912 तक ये व्यक्ति रहते हैं और हम देखेंगे पूरी की पूरी कहानी किस तरीके से जनसंख्या में परिवर्तन आता है, एजुकेशन पॉलिसीज़ बदलती है, व्यापार का सिस्टम बदलता है, वगैरह वगैरह चीज़ें हम देखने की कोशिश करेंगे। तो भाई मेजी ने मेजी रेस्टोरेशन पहला ही पॉइंट आपका ये है और मेजी पुनर्स्थापना का मतलब ये हो गया कि उस टाइम पीरियड पर जिस टाइम पे जापान जो था बाहर की वेस्टर्न पॉलिसीज़ नहीं अपना रहा था, और मैं बोल सकता हूँ फॉरेन पॉलिसी नहीं अपना रहा था। मेजी के आने की वजह से मेजी लोगों की किस्मत चमक गई, आप ये समझ सकते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हीं के टाइम पीरियड के बाद ये देखा गया कि अठारह सौ तिरपन में 1853 के अंदर यूएस के कमांडर मैथ्यू पेरी, आप देख सकते हैं ये यूएस के कमांडर थे, ईस्ट इंडिया स्क्वाड्रन के बंदे थे ये, और उस समय पे इनको भेजा गया था बिजनेस और व्यापार करने के लिए। किन लोगों से? जापान के लोगों से। तो जब जापान के लोगों से बिजनेस और व्यापार करने के लिए मैथ्यू पेरी को भेजा गया तो जापान की उस टाइम पे किस्मत चमक गई। ऐसा कहने का मतलब मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अमेरिका के लोग उस टाइम पीरियड पर टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा आगे थे और जापान के लोग नहीं थे। और जापान पे इससे पहले सुंग डायनेस्टी राज कर रही थी, लेकिन दोस्तों सुंग डायनेस्टी के बाद मेजी डायनेस्टी आती है और मेजी डायनेस्टियों के लिए मैं कह सकता हूँ उनकी वैल्यू एकदम से ही बढ़ गई। उनकी वैल्यू इसलिए बढ़ गई क्योंकि जो पेरी थे, यानी कि जो मैथ्यू पेरी थे, वो जापान से कहीं ना कहीं मैं बोल सकता हूँ उनके आगमन की वजह से पॉलिटिकल जो जापानीज़ पॉलिटिक्स थी उसमें काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण बदलाव हमें देखने को मिले। अब आपको ये लग रहा होगा कि यार मैथ्यू पेरी जो है ये व्यक्ति जापान आ, कैसे, मतलब जापान कैसे पहुंच गया। अगर आपको याद हो तो भाई हमारा जो यहाँ पे तो हो गया हमारा क्या, यहाँ पे हो गया हमारा नॉर्थ अमेरिका और यहाँ पे हमारा हो गया साउथ अमेरिका। अगर आप ये देखें कि यहाँ का ओशन अगर वो क्रॉस करेंगे, कौन सा ओशन है दोस्तों, वो आपकी बुक में बहुत ही ज़्यादा आसानी से आपको मिल जाएगा। उस टाइम पीरियड पे ये प्रशांत महासागर कहलाता है, पैसिफिक ओशन कहते हैं इसे। और यहाँ पे बीच में पड़ता है जापान, और जापान के थोड़ा सा आगे जाएंगे तो यहाँ पड़ेगा चीन, चाइना। क्योंकि उस टाइम पीरियड पर नॉर्थ अमेरिका के व्यक्ति जितने भी थे वो चाइना से व्यापार करते थे। लेकिन अब इतना बड़ा जहाज पैसिफिक ओशन को क्रॉस करेगा, क्रॉस करने के बाद बीच में उन्हें कहीं ना कहीं अपने पेट्रोल या फ्यूलिंग या ईंधन को डालने के लिए कहीं ना कहीं जगह तो चाहिए ना, तो वो जगह पड़ रही थी जापान, और वो जगह जापान पड़ रही थी। और इसी वजह से इन लोगों ने सोचा कि चाइना से अगर व्यापार किया जा रहा है तो क्यों ना जापान से भी व्यापार किया जा सके, क्योंकि भाई ये कंट्री चाइना और अमेरिका के बीच में एक मीडिएटर का काम कर रही है, या मैं कह सकता हूँ बीच की एक कंट्री बन रही है। इसीलिए ये देखा गया कि इस टाइम पीरियड पर चीन के व्यापार की वजह से जापान से व्यापार होने लग गया, और कहीं ना कहीं इसकी वजह से अचानक से यहाँ पे आए हुए सम्राट की एक मैं कह सकता हूँ वैल्यू बढ़ गई। सम्राट कौन से? जो मेजी लोग थे उनकी वैल्यू बढ़ गई और यहाँ पे इसी वजह से 1868 के अंदर मेजियों ने रेस्टोरेशन करा और यहाँ पे मेजी जो थे वो पूरी तरीके से शुगन डायनेस्टी को हटा के पूरी कैपिटल जो एदो थी, जिसे आज आप टोक्यो बोलते हैं, वहाँ पे वो लोग रहने लग गए थे। अब यहाँ पे ना एक बड़ी प्रॉब्लम थी जापान की हिस्ट्री की, तो हमें ये पता है कि मेजियो ने 1868 के अंदर अपना इस्टेब्लिशमेंट करा जापान में। लेकिन अगर आपको याद हो कि अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद हमारे भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी ने यानी कि अट्ठारह सौ अट्ठावन के अंदर पूरी प्रॉपरी तरीके से कहीं ना कहीं ब्रिटेन के लोगों ने हमें गुलाम बना दिया था। अब यही सेम चीज़ जापान को भी सता रही थी। जापान के लोगों को ये लग रहा था कि अमेरिका यानी कि यूएस यानी कि मैथ्यू पेरी अगर हमसे व्यापार करने आए हैं तो कहीं ना कहीं ये यूरोपियन लोग यहाँ पे अपनी कॉलोनी ना बना ले, क्योंकि जैसा उन्होंने इंडिया के साथ करा था। तो जापान के लोग इस से बहुत ज़्यादा डर रहे थे। उनको लग रहा था कि जिस तरीके से ब्रिटेन ने चाइना को हराया तो बहुत बुरी खबर है, ब्रिटेन ने किस तरीके से इंडिया को गुलाम बनाया वो भी बहुत बुरी खबर है। और दूसरा 1853 के अंदर अब यहाँ पे यूएस के जो मैं कह सकता हूँ उस समय आर्मी के हेड थे तो वो रिलेशन बिल्डअप करने के लिए आए थे और कहीं ना कहीं वो जापान को भी गुलाम ना बना ले, क्योंकि दोस्तों ये गुलाम तो ऐसे ही बनाते थे ना, पहले किसी कंट्री के पास जाते थे, फ्रेंडशिप करते थे, उनके सिस्टम को समझते थे, फिर बाद में उनको गुलाम बनाते थे। तो जापान को भी इस चीज़ का डर था कि कहीं यूएस के लोग भी हमें गुलाम ना बना लें। तो यहाँ पर कॉलोनी बनाने की वजह से जापान के लोग बहुत डर रहे थे। लेकिन दोस्तों बहुत से स्कॉलर्स, बहुत से विद्वान ये बोलने की कोशिश कर रहे थे कि नहीं, हमें यूरोप से रिलेशन अच्छे बनाने चाहिए क्योंकि हमें उनके विचारों को सीखना चाहिए। और कुछ लोग कह रहे थे कि यूरोप के लोगों को बाहर रखना चाहिए, क्योंकि देखो अगर यूरोप के लोगों से रिलेशन बिल्डअप करेंगे तो जापान की कंट्री को या इंडिया की कंट्री को सभी को पता था कि ये लोग पूरी अच्छी तरीके से वेल डेवलप हो चुके हैं। इनकी कंट्री में ब्रिटेन में और अमेरिका के अंदर बहुत टाइम पहले ही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो चुका है, यानी कि औद्योगिक क्रांति हो चुकी है, और ये लोग कहीं ना कहीं हम लोगों से बहुत आगे हैं। तो इसीलिए इनके सिस्टम को समझने के लिए हमको इनसे दोस्ती करनी पड़ेगी। तो इस तरीके से यूरोप के लोगों से कनेक्शन बनाने के लिए कुछ विद्वान लोग राजी थे, कुछ स्कॉलर्स कह रहे थे कि हमें इनसे कुछ सीखने को मिलेगा, नया आइडिया सीखने को मिलेगा, इसलिए हमसे इनसे जो मैं बोल सकता हूँ डिप्लोमेसी जो होती है वो कनेक्ट करनी चाहिए, बातचीत करनी चाहिए, और इस तरीके से रिलेशन बिल्डअप होने लग गया। लेकिन जापान के लोगों ने अपनी कंट्री के अंदर एक पॉलिसी निकाली।
जिसे इनकी लैंग्वेज में आप देख सकते हो बहुत अजीब सा वर्ड है, फुकुआ कुआही, मतलब बहुत ही मतलब अजीब सा, लेकिन इसे अगर इंडियन लैंग्वेज में या हिंदी में देखें तो इसका मतलब हो गया अमीर देश और मजबूत सेना। इसे हम अमीर, अमीर का मतलब समृद्ध भी बोल सकते हैं। यानी कि उन लोगों ने ये कहा, कहा कि जापान के लोगों ने ये ऐसा स्लोगन दिया, उन्होंने कहा कि अगर हमें यूरोप के लोगों से संबंध अच्छे बनाने हैं तो अपनी अर्थव्यवस्था का विकास करने के साथ साथ हमें अपनी मजबूत सेना भी बनानी पड़ेगी। अगर हम अपनी मजबूत सेना बना लेंगे तो जिस तरीके से ब्रिटे-, ब्रिटेन ने भारत को गुलाम बनाया था और भारत कुछ नहीं कर पाया था, तो जापान के लोग इस चीज़ के लिए तैयार रहेंगे। और जापान के लोगों ने अपने जापानीज़ लोगों के अंदर, मैं बोल सकता हूँ, एक देश की नेशनल इंटीग्रिटी की फीलिंग को जगाने के लिए इस स्लोगन को चलाया। That means rich country strong army, समृद्ध देश मजबूत सेना। इसका मतलब ये होगा कि भाई अगर हमारा देश समृद्ध होगा और डेवलप्ड होगा और यूरोप के लोगों से अच्छा रिलेशन बिल्डअप कर रहे हैं तो हमें अपनी सेना को भी मजबूत करना पड़ेगा। तो इस तरीके से इनके बीच में मैं बोल सकता हूँ नेशनल भावना जो है, देश की भावना जो है वो पैदा हुई और सभी नागरिकों को एक सही स्ट्रक्चर तरीके से राजा के अंडर में लाने के लिए एक सिस्टम चलाया गया। इस सिस्टम को एम्परर सिस्टम बोला गया, जैसे हिंदी में आप सम्राट प्रणाली बोलते हैं। सम्राट प्रणाली का मतलब ये हो गया कि यहाँ पे जितनी भी ब्यूरोक्रेसी होगी, नौकरशाही होगी और दूसरा जितनी भी आर्मी होगी वो सारी की सारी राजा के अंडर में ही रहेगी और राजा के प्रति वफादार रहेगी। एक तरीके का ये सिस्टम आपको दिखाई दे रहा है। इस सिस्टम के फ्यूडल सिस्टम का नाम दिया गया है और ये तो आपको बहुत पहले से ही पता है, आपने तीन वर्ग के अंदर भी पहले भी समझ लिया था। यानी कि राजा का शासन ही रहेगा लेकिन आर्मी और ब्यूरोक्रेसी पूरी तरीके से राजा के अंडर में रहेगी। क्यों? क्योंकि राजा को लगता है कि कहीं ना कहीं वो सूर्य देवी का वंशज है, सूर्य का पुत्र है और इसकी वजह से सभी जो लोग हैं वो भाई इनको मानेंगे। और जिस दिन इनका बर्थडे होता है, जन्मदिन होता है, उस दिन नेशनल हॉलीडे होगा। इस तरीके से मतलब सिस्टम को डेवलप किया जा रहा था, ठीक है ना। तो भाई जैसे ये लोग आए, मेजी लोग आए और इनका बाहर से रिलेशन बिल्डअप होने लग गया, तो उन्होंने तीन चार चीज़ों पे फोकस करा। किन पे फोकस करा? शैक्षणिक सुधार करे, एजुकेशनल रिफॉर्म करे, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म करे, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म करे और इकोनॉमिक रिफॉर्म करे। ये चीज़ पेपर के अंदर ज़रूर आता है। इसे पूछा जाता है कि मेजी पुनर्स्थापना के अंदर क्या-क्या बदलाव हुए थे और ये चीज़ पेपर में आपको लिखना पड़ता है। आप चाहे तो अपनी कॉपियों के अंदर लिख सकते हैं, राइट डाउन कर सकते हैं। और फिर आप देखेंगे कि किस तरीके से मेजी लोगों ने अपने रिलेशन को और अच्छा बनाने के लिए अपनी कंट्री जापान के अंदर किस तरीके से चीज़ों को सुधार करा। ओके, तो सबसे पहले बात करेंगे हम एजुकेशनल रिफॉर्म के बारे में कि कैसे मेजियो ने शिक्षा शैक्षणिक व्यवस्था के अंदर सुधार करने की कोशिश करी, क्योंकि भाई वहाँ के लोग शुरुआत से ही पढ़ना लिखना चाहते थे। वो हमने तोकुगावा परिवार के शुंग डायनेस्टी के लोगों के टाइम पीरियड पे भी देख लिया था। तो सबसे पहले क्या किया गया, ये देखा गया कि 1870 के दशक में, क्योंकि ये लोग 1868 के अंदर आ चुके थे, है ना, और 1870 का दशक का मतलब होता है 1870 से लेकर 1880 के बीच में। यहाँ पे सभी लड़के और लड़कियों को ये बोला गया कि उन्हें यूनिवर्सल और कंपलसरी एजुकेशन मिलेगा। मतलब एजुकेशन इतना सस्ता हो जाएगा कि सभी व्यक्ति बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, फीस की पढ़ाई की कोई टेंशन नहीं होगी, है ना, ये सबसे अच्छी बात है। दूसरा, इन लोगों ने क्या करा, पश्चिमी व्यापारों का इस्तेमाल तो करा, मतलब पश्चिमी व्यापार का मतलब हो गया, विचारों का मतलब ये हो गया कि पेपर का सिस्टम होगा, वही मतलब S A one, F A two, S A one, final exam, mid exam, ये सब होगा, क्योंकि ये सब अमेरिका के अंदर पहले ही होता था। लेकिन उन लोगों ने क्या कहा, उन लोगों ने कहा कि हम लोग जापानीज़ अध्ययन पढ़ाएंगे, मतलब हम दूसरी कंट्रियों की हिस्ट्री नहीं पढ़ाएंगे, हम सिर्फ अपने ही देश की हिस्ट्री को पढ़ाने की कोशिश करेंगे, है ना। तो ये चीज़ सबसे अच्छी बात है। दूसरा, इन लोगों ने ये कहा कि भाई एजुकेशन रिफॉर्म करने के लिए, एजुकेशन के लिए हमें एक मिनिस्ट्री बनानी पड़ेगी, मतलब कोई भी फैसले लेगी या कोई भी टेक्स्ट बुक से रिलेटेड बात होगी या टीचर की ट्रेनिंग की बात होगी या एग्ज़ाम के पैटर्न की बात होगी, सिलेबस के रिड्यूस करने की बात होगी, सिलेबस के अंदर कुछ ऐड करने की बात होगी, तो वहाँ के मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ही इन चीज़ों को कंट्रोल करेंगे, यहाँ पे कोई नेतागण कुछ नहीं करेंगे। और सबसे अच्छी बात, टेक्स्ट बुक के अंदर सिखाया जाएगा चिल्ड्रन को क्योंकि अपने पेरेंट्स की इज्जत कैसे करनी है, नेशन के प्रति वफादार कैसे रहना है और अच्छा सिटीज़न कैसे बनना है। इस तरीके से एजुकेशन के अंदर रिफॉर्म करा गया। मतलब कोशिश ये करी गई कि अपनी संस्कृति को फॉलो किया जाए और यहाँ पर मेन है अपने नेशन के प्रति वफादार रहना। इस तरीके से इनकी ही लैंग्वेज में, जापानीज़ लैंग्वेज में ही इन सभी चीज़ों को पढ़ाया गया। दूसरा है यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म, जिसे आप हिंदी में प्रशासनिक सुधार कहते हैं। दोस्तों यहाँ पे ना मेन मकसद ये था कि मेजियो को ना टैक्स इकट्ठा करना था। किस चीज़ के लिए, स्कूलों के लिए और हेल्थ के लिए, है ना, इन सभी चीज़ों के लिए इकट्ठा करना था। इसीलिए इन्होंने न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के तहत पुराने गांव और जितने भी उनके इलाके की डोमिनेंस बाउंड्रीज हुआ करती थी, किनकी, मेजियो की, उन सभी को दोबारा से ऑर्गेनाइज करा गया, दोबारा से उनकी री मेजरमेंट करी गई। क्योंकि मेन मकसद क्या था, मेन मकसद ये था कि वहाँ के इलाकों से टैक्स लेना। और दूसरी बात ये कि सैनिकों की भर्ती के लिए एक अलग से कार्य करने के लिए एक अलग से संगठन बनाया गया। और उनका मेन मकसद ये था कि 20 वर्ष से जो बच्चा जापान में ऊपर हो चुका है उसको कुछ समय तक के लिए आर्मी के अंदर बने रहना ज़्यादा कंपलसरी है, है ना। तो इस तरीके से जो मिलिट्री फोर्स था उसका भी डेवलपमेंट हो रहा था। तो ये थे हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव बदलाव। दूसरे बदलाव थे कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म, जैसे आप हिंदी में संवैधानिक सुधार बोलते हैं। क्योंकि राजा ने, क्योंकि मेजी वंश के लोगों ने संविधान तो नहीं बनाया था, क्योंकि संविधान में तो सभी लोगों को इक्वल मानना पड़ता है ना, लेकिन यहाँ पे मेजी ने किस सिस्टम बनाया था वो मैंने अभी आपको बताया था, सम्राट सिस्टम, जिसे आप एम्परर सिस्टम बोलते हैं, जिसमें नौकरशाही और सेना पूरी तरीके से राजा के अंडरटेकिंग में होते हैं। तो इसीलिए ऐसा कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म करा गया जिसमें ये बोला गया कि भाई एक अलग से एक राजनीतिक समूह बनाया जाएगा, जिसे आप पॉलिटिकल ग्रुप बोलते हैं, जो पूरी तरीके से ये नोटिस करेगा कि वो कंट्रोल करेगा मीटिंग्स को, और अगर कोई भी सर, सरकार के खिलाफ कुछ भी लिख रहा है, मतलब राजा के खिलाफ कुछ भी लिख रहा है, तो यहाँ पे उनके ऊपर स्ट्रिक्ट सेंसरशिप लगाई जाएगी। तो यहाँ से एक चीज़ तो क्लियर होती है कि राजा कभी भी नहीं चाह रहा है कि उनके खिलाफ कोई भी जनता उनके बगावत करे। तो भाई क्योंकि सेंसरशिप लगाई जा रही है, इसकी वजह से ऑपोजिशन लोग, बहुत से ऐसे लोग थे जो राजा के इन नीतियों के खिलाफ थे। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं देखने की कोशिश ये करी जा रही है कि ब्यूरोक्रेसी और यानी कि यहाँ पे सेना डायरेक्टली, अ, सरकार यानी कि यहाँ के राजा के हाथों में होगी, वो गलत थी। लेकिन दोस्तों अभी यहाँ पे धीरे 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 जापान के अंदर डेवलपमेंट और होगा, धीरे धीरे कॉन्स्टिट्यूशन आना चालू होगा। अभी तो मेजियो ने कहीं ना कहीं छोटे छोटे रिफॉर्म कर रही है वो लोग, है ना, तो इसीलिए एकदम से सरकार का बगावत कभी नहीं होता है। तो यहाँ पे तो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म में बस यही हुआ कि स्ट्रिक्ट सेंसरशिप लगाई गई, कानूनी व्यवस्था बनाई गई, और यहाँ पे एक पॉलिटिकल ग्रुप बनाया जा रहा है जो सरकार के अंडर में ही काम करेगा, यानी कि राजा के अंडर में ही काम करेगा। दूसरा है इकोनॉमिक रिफॉर्म। क्योंकि मेजी सरकार के टाइम पीरियड पे कहीं ना कहीं हमने देखा था कि उनके अमेरिका से और ब्रिटेन से संबंध बन रहे थे व्यापार की वजह से, इसलिए मेजी लोगों का अपनी अर्थव्यवस्था का मॉडर्नाइजेशन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था। क्योंकि यहाँ पे मेजी के रिफॉर्म्स में सबसे इम्पोर्टेंट पहलू यही था कि वो कहीं ना कहीं इकोनॉमिक को अपने रिफॉर्म करने की कोशिश करे। इसलिए उन्होंने क्या करा था, मैंने आपको बताया था कि अभी पुराने गाँव को और जो जो मेजियो के अंडरटेकिंग में जितनी भी ज़मीनें थी उन सभी पे जो भी एग्रीकल्चर होता था ना, वहाँ से टैक्स लेना इन्होंने स्टार्ट कर दिया। अब टैक्स लेना स्टार्ट कर दिया तो भाई जहाँ जहाँ पे एग्रीकल्चर हो रहा है जा जहाँ जहाँ पे मेजियो के अंडर की ज़मीनें हैं वहाँ वहाँ पे इन लोगों ने रेलवे लाइन बिछाई। तो पहली बार जापान के अंदर रेलवे लाइन 1870 में बिछाई गई। ये सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट है आपके लिए, ये फैक्ट जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि 1870 के अंदर सबसे पहले यहाँ पे क्या कहते हैं आप देख सकते हैं रेलवे लाइन बिछाई गई जो याकोहामा से लेके टोक्यो के बीच में है। अब आप चाहें तो इसके बीच का डिस्टेंस फाइंड आउट करते हैं, कर सकते हैं, दूरी फाइंड आउट कर सकते हैं विकीपीडिया से, और कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि भाई इनके बीच की दूरी कितनी थी जो पहली रेलवे लाइन बिछाई गई थी। ओके, तो आपको कहीं पे ही मिल जाएगा ये। अब रेलवे लाइन बिछाने के साथ साथ अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं इनके पास समुद्री इलाके भी थे, कोस्टल लाइंस भी थी। तो कोस्टल लाइन से व्यापार करने का भी तो इनका मेन मकसद हुआ करता था, यानी कि इनके पास कोस्टल लाइन होने का भी फ़ायदा था। इसकी वजह से इन लोगों ने अपनी कंट्री के अंदर और ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ की स्टैब्लिशमेंट करने लग गए और अपने खुद के बच्चों को पढ़ने के लिए, टेक्नोलॉजी पढ़ने के लिए दूसरे देशों में भेजने लग गए और यहाँ पे जापान के छात्र अब विदेश भी जाने लग गए थे। इसका फ़ायदा ये हो रहा था कि इकोनॉमिक रिफॉर्म के अंदर जब बच्चा जापान का बाहर जाके एजुकेशन लेगा, नई चीज़ें सीखेगा, नई टेक्नोलॉजी सीखेगा, तो आप ये देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं जापान में बिजनेस बहुत तेज़ी से बढ़ेगा, टेक्नोलॉजी बहुत तेज़ी से आएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मशीनें, मशीन की एक्वायरमेंट करी गई क्योंकि टेक्सटाइल इंडस्ट्री जापान में खुद ही बनाई जा रही थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ 2017 के आंकड़े हैं जिसमें बताने की कोशिश करा गया है कि चाइना और सॉरी जापान कहाँ कहाँ से चीज़ों को आज भी ख़रीदता है जिससे वो अपने इकोनॉमी को और अच्छे तरीके से ग्रोथ कर सके। अब क्योंकि कोस्टल लाइन से व्यापार हो सकता था इसीलिए क्या किया गया, सरकार ने दो कंपनियां, इन कंपनी को हम मित्सुबिशी, पता नहीं क्या लिखा है, मित्सुबिशी कॉरपोरेशन और सुमितो, सुमितो कॉरपोरेशन, दो ऐसी कॉरपोरेशन सरकार ने बनाई जो जहाज़ का निर्माण करेगी, पानी के जहाज़ों का निर्माण करेगी, और सरकार ने इवन इनको सब्सिडी देनी चालू कर दी। दूसरा 1872 के अंदर आप देखेंगे बैंकिंग इंस्टीट्यूशन में मॉडर्न बैंकिंग इंस्टीट्यूशन कर दिया गया, जैसे कि इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करना वगैरह वगैरह चीज़ें ये स्टार्ट हो चुकी। तो इसकी वजह से हम कह सकते हैं कि मेजियो के टाइम पीरियड में कहीं ना कहीं बहुत तेज़ी से बिजनेस जो है ग्रोथ हो रही है, इंडस्ट्रीज़ का ग्रोथ हो रहा है। कहाँ पे? जापान के अंदर, क्योंकि भाई अब उनके संबंध दूसरी कंट्री से बन रहे हैं और मेजियो ने किस तरीके से डेवलपमेंट करना चालू कर दिया वो आपने देख लिया।
इवन देखा ये गया कि जिस तरीके से बिजनेस बढ़ रहा था ना, तो उस तरीके से अब जनसंख्या भी बढ़ने लग गई थी। 1872 में 3.5 करोड़ जनसंख्या से बढ़ के 1920 के अंदर 5.5 करोड़ जनसंख्या हो गई थी। और इस तरीके से देखा यह गया कि जनसंख्या कैसे कम की जाए, सरकार ने इसके उपाय करने लग गए। तो उन्होंने ये कहा कि भाई कहीं ना कहीं माइग्रेशन करनी पड़ेगी जापान के लोगों को दूसरी कंट्रियों के अंदर या दूसरे प्लेसेस के अंदर। ये सरकार की नीति थी, इस तरीके से जनसंख्या कम हो सकती थी, इन लोगों को ऐसा लगता था। तो ये अर्थव्यवस्था के बदलाव थे। मेजियो ने यही नहीं बहुत कुछ किया था। और आप ये याद रखना कि मेजियो का टाइम पीरियड लगभग क्या होगा, 1868 से लेके 1912 के बीच में। यहाँ पर 1912 के बाद फिर ये देखा जाएगा कि किस तरीके से जनता जो थी, जो सिटीज़न वहाँ की थी, उसने राजा का बगावत करा और किस तरीके से फिर वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन का एस्टैब्लिशमेंट होता है, प्रॉपर चुनाव होते हैं, वो हम सब चीज़ें देखने की कोशिश करेंगे। अभी बस हमने यही देखने की कोशिश करी कि कैसे बाहर के लोगों से व्यापार होना चालू हो गया था और नई नई इंडस्ट्रीज़ लगनी चालू हो गई थी। जब जापान के अंदर इंडस्ट्रीज़ लगनी चालू हो जाएगी तो लोगों को बिजनेस मिलने लग जाएगा, लोगों को रोजगार मिलने लग जाएगा, बहुत सारी फैक्ट्री आनी चालू हो जाएगी। तो वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में अब हम देखने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो के अंदर इतना ही था। So let's meet in the fourth part of this chapter. This is it in this video.
तो लास्ट में दोस्तों, अगर आप वीडियो को देख रहे हैं और Epaathshaala चैनल के आप सब्सक्राइबर हैं या नए सब्सक्राइबर हैं तो Epaathshaala की टीम से आप सभी को यही रिक्वेस्ट है कि आप इन सभी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कोशिश करें कि आप दूसरों को शेयर करवाने के लिए बोलें, क्योंकि आप जितना वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही हम और लोगों की मदद कर पाएंगे, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया जब ही बढ़ेगा इंडिया। तो वीडियो के लास्ट में वीडियो को एंड तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।